गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GK Zone में। तो आज जो है मैं झारखंड का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, जो कि मुझे लगता है एग्जाम्स में आने की बहुत संभावना है इस प्रश्न की। तो प्रश्न आप पहले देख लीजिए, झारखंड सरकार की वर्तमान औद्योगिक नीति की विवेचना करें, औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की समीक्षा करें। तो ये प्रश्न जो है, इस प्रश्न में क्या क्या निहित है? सबसे पहले तो आपको पूछा जा रहा है झारखंड सरकार की वर्तमान औद्योगिक नीति, जो लेटेस्ट नीति है उसके विषय में। उसके बाद औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा उठाए गए कदम जो है उसकी समीक्षा करनी है। तो चलिए देखते हैं, प्रारंभ करते हैं। राज्य सरकारें अपने राज्य में अधिकतम निवेश, रोजगार सृजन, निवेशक हितैषी वातावरण तथा व्यापार करने की, तो यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक है, प छूट गया है, व्यापार करने की सुविधा में सुधार करने हेतु समय समय पर औद्योगिक नीति तैयार करती है। तो हमने बता दिया कि औद्योगिक नीति सरकार क्यों तैयार करती है। अधिकतम निवेश, रोजगार सृजन, निवेशक हितैषी वातावरण और व्यापार करने की सुविधा में सुधार करने हेतु समय समय पर औद्योगिक नीति तैयार करती है। झारखंड सरकार द्वारा लाई गई औद्योगिक नीतियां इस प्रकार है। तो अभी तक झारखंड सरकार ने कौन कौन सी नीति लाई है, एक बार इसका मेंशन कर दीजिए आप। पहला था झारखंड औद्योगिक नीति 2001, इसके बाद आया था झारखंड औद्योगिक नीति 2012, औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 और अभी लेटेस्ट वाला कौन सा है, औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021। तो हाल के वर्षों में लाई गई सबसे नवीनतम औद्योगिक नीति है औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021। अब इसके विषय में हम थोड़ा बताएंगे, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा नहीं, जितना फैक्ट है बताएंगे, क्योंकि मेन क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट हो रहा है कि वर्तमान औद्योगिक नीति की चर्चा करनी है। तो औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021, चलिए देखते हैं। इस नीति को राज्य सरकार द्वारा 6 जुलाई 2021 को स्वीकृति प्रदान की गई और इस नीति को 1 अप्रैल 2021 से आगामी 5 वर्षों हेतु लागू की गई है। इस नीति के तहत निम्न 5 क्षेत्रों में सबसे अधिक ध्यान केंद्रित किया गया है। तो वहाँ वो 5 क्षेत्र कौन-कौन से हैं? पहला है textile and textile and apparels, दूसरा है ऑटोमोबाइल, तीसरा है electronic system device and manufacturing, चौथा है agro food and meat processing, पांचवा है ऑटो कंपोनेंट एवं इलेक्ट्रॉनिक वाहन। तो ये सभी जो है आपको कंठस्थ करना पड़ेगा, पांचों आपको याद रखना है। Textile and apparels, automobile, electronic system device and manufacturing, agro food एवं meat processing, auto component and electronic वाहन। इसके अलावा startup and incubation centre, brewery and distillery, पर्यटन, हेल्थ केयर, शिक्षा व तकनीकी संस्थान में भी ध्यान दिया गया है। इस नीति में किए गए प्रावधान निम्नलिखित है। तो अब यहाँ से प्रावधान शुरू हो रहा है।
पहला है, इस नीति में दिए गए प्रावधान में प्रथम देखिए, प्रथम बार भौतिक रूप से कार्य प्रारंभ करने के लिए यूनिट को पाँच प्रतिशत अतिरिक्त कैपिटल सब्सिडी प्रदान की जाएगी। दूसरा है एमएसएमई क्षेत्र में निवेश करने पर 25 प्रतिशत अनुदान का प्रावधान है तथा तो ये तीसरा मैंने लिख दिया पर इसके साथ ही है, तथा आगामी पाँच वर्षों हेतु स्टेट जीएसटी यानी एसजीएसटी पर भी छूट प्रदान की जाएगी। तीसरा है, अगर आपने अल्ट्रा लार्ज यूनिट पर, देखिए इससे पहले वाला कौन सा था, एमएसएमई था, उसके बाद है अल्ट्रा लार्ज यूनिट पर एसजीएसटी यानी स्टेट जीएसटी की कटौती का पचहत्तर प्रतिशत शुल्क जो है बारह वर्षों में वापस करने का प्रावधान किया गया है। यानी स्टेट जीएसटी जितना भी कटा है उसका पचहत्तर प्रतिशत शुल्क जो है आपको बारह साल के अंदर प्रदान कर दिया जाएगा। इस नीति के तहत राज्य में बंद पड़े कारखानों को पुनर् पुनः खोलने के लिए रिकंस्ट्रक्शन कॉरपोरेशन का गठन किए जाने का प्रावधान है। और इसका लक्ष्य क्या है? एक लाख करोड़ के निवेश को आमंत्रित करना और पचास हजार रोजगार उपलब्ध कराना। झारखंड सरकार द्वारा औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए गए हैं। तो यहाँ तक हमने जो है झारखंड की नई औद्योगिक नीति के विषय में बताया इतनी फैक्ट। अब हम बताएँगे झारखंड सरकार में आखिर झारखंड सरकार ने औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए क्या क्या किया है, इसके बाद ही हम समीक्षा कर सकते हैं। तो झारखंड सरकार द्वारा औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए गए हैं, जिनमें से कुछ विशेष कदम निम्नलिखित है। तो पहला है झारखंड निवेश प्रोत्साहन बोर्ड। तो निवेश प्रोत्साहन बोर्ड जो है इसका क्या उद्देश्य है? निवेश आकर्षित करना, उद्योगों को मार्गदर्शन प्रदान करना और प्रत्येक वर्ष दो बार प्रोत्साहन संबंधित नीतियों पर चर्चा हेतु बैठक आयोजित करना। और इसमें जो है बोर्ड की संरचना किस प्रकार की है? तो मुख्य संरक्षक होंगे मुख्यमंत्री, संरक्षक होंगे उद्योग मंत्री और इसके सदस्य हैं मुख्य सचिव एवं उद्योग विभाग, खनन व भू विज्ञान विभाग, योजना सह वित्त विभाग के सचिव। अब दूसरा है, दूसरी व्यवस्था जो सरकार ने की है वो है एकल खिड़की व्यवस्था, यानी सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम जो है राज्य में एकल खिड़की निपटारा कानून 2015 से लागू की गई है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? पहला मुख्य उद्देश्य है निवेश को सुविधाजनक बनाना और दूसरा है लाइसेंस अनुमतियों और स्वीकृतियों की त्वरित और ससमय करना। अब चलिए आगे देखते हैं। इस व्यवस्था के अंतर्गत एक सिंगल विंडो पोर्टल का निर्माण किया गया है। अगर पोर्टल आपने याद कर लिया तो बहुत ही अच्छी बात है। एच टी टी पी स्लैश क्या है? Advantage dot Jharkhand dot gov dot in, advantage dot Jharkhand dot gov dot in. निवेश केंद्र। अब नेक्स्ट है झारखंड निवेश केंद्र क्या है? इसकी स्थापना झारखंड भवन नई दिल्ली में की गई है और इसका कार्य है झारखंड में निवेश करने वाले लोगों को आकर्षित करना और झारखंड सरकार के विभिन्न विभागों, संगठनों तथा केंद्र सरकार के साथ समन्वय स्थापित करना। तो ये था झारखंड निवेश केंद्र का मुख्य कार्य। अब नेक्स्ट है औद्योगिक क्षेत्र। तो औद्योगिक क्षेत्र में सरकार ने क्या किया है? चार औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण रांची, बोकारो, आदित्यपुर और दुमका में अवस्थित है। भूमि अधिग्रहण, आधारभूत संरचना का विकास इनकी जिम्मेदारी है।
नेक्स्ट है औद्योगिक पार्क। तो झारखंड औद्योगिक पार्क नीति 2015 के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के सहायक और छूट सार्वजनिक और निजी क्षेत्र को उपलब्ध कराई गई है। तो कौन कौन सी सार्वजनिक क्षेत्र में परियोजना का 50 प्रतिशत एवं अधिकतम 10 करोड़ रुपए और निजी क्षेत्र में परियोजना का 50 प्रतिशत एवं अधिकतम 7 करोड़ रुपए। तो निजी क्षेत्र में परियोजना का 50 प्रतिशत और अधिकतम 7 करोड़ रुपए छूट का प्रावधान है। परिवहन की बात की जाए तो औद्योगिक नीति में इस बात पर ज़ोर दिया गया है कि परिवहन व्यवस्था गुणवत्तापूर्ण और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हो। निजी तथा सार्वजनिक क्षेत्र संयुक्त रूप से ट्रैफ़िक क्षेत्र में तथा परिवहन क्षेत्र में सुधार का प्रयास करें। सभी जिला मुख्यालय को चार लेन से जोड़ा जाएगा। ऊर्जा की बात की जाए तो पहला, झारखंड पहला राज्य है जिसने उदय कार्यक्रम के तहत विद्युत क्षेत्र में सुधार के लिए भारत सरकार से समझौता किया है और झारखंड सरकार तथा एनटीपीसी के बीच 4000 मेगावाट विद्युत उत्पादन पीटीपीएस यानी पतरातू थर्मल पावर स्टेशन में करने की योजना है। सार्वजनिक निजी भागीदारी यानी पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बिजली घरों के आधुनिकीकरण हेतु समझौता किया गया है। तो ये जो वीडियो है, बिल्कुल आज का टॉपिक ऐसा है जो आपको याद करना ही पड़ेगा औद्योगिक नीति। उसके अलावा सरकार ने क्या क्या कदम उठाए हैं, इसमें से सारा नहीं, अगर आपको पाँच भी याद रहे तो काफ़ी है। औद्योगिक गलियारा की बात की जाए तो रांची, पतरातू, रामगढ़ राज्य सड़क को औद्योगिक गलियारा के रूप में विकसित किया जा रहा है। इसके साथ ही बरही हजारीबाग में समन्वित विनिर्माण क्लस्टर का निर्माण कर रही है। दूरसंचार व्यवस्था तो झारनेट के माध्यम से राज्य मुख्यालय 24 जिलों के मुख्यालयों को जोड़ा जा रहा है और ऑप्टिकल फाइबर केबल के से सभी जिला मुख्यालय एवं पंचायतों को जोड़ा गया है। इसके बाद है कृषि खाद्य प्रसंस्करण संबंधी उद्योग। तो झारखंड में कृषि, बागवानी, मत्स्य और पशुपालन में पर्याप्त संभावना विद्यमान है। बागवानी केवल स्थानीय आवश्यकता को पूरा करने में नहीं बल्कि निर्यात के लिए भी विशाल क्षमता रखता है। झारखंड सरकार ने इसे महसूस करते हुए झारखंड खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2015 का शुभारंभ किया है, जो इसके लिए आधारभूत संरचना, निवेश प्रोत्साहन, प्रौद्योगिकी, अन्य तथा नेटवर्क उपलब्ध कराने में सहायता देगी। अब देखिए, इतना सारा हमने बता दिया, और भी बहुत सारी चीज़ थी, लेकिन उतना हम नहीं याद कर सकते हैं। इस प्रकार झारखंड सरकार की औद्योगिक नीति से काफ़ी आशाएँ हैं। हालाँकि इसके लागू हुए अधिक समय नहीं हुआ है, इसलिए इसकी समीक्षा नहीं की जा सकती है। लेकिन जिस तरह से नीति घोषणा के बाद देशी और विदेशी निवेशकों की प्रतिक्रिया आई है, वह काफ़ी उत्साहजनक है। इस संबंध में सरकार द्वारा आयोजित मोमेंटम ऑफ़ झारखंड का सफल आयोजन होना, आयोजित होना एक मील का पत्थर साबित होगी। जिस तरह से निवेश निवेशक प्रभावित हुए, वह औद्योगिक नीति की सफलता को बताती है। इससे यह स्पष्ट होता है कि वर्तमान औद्योगिक नीति झारखंड औद्योगिक नीति से झारखंड नई ऊंचाइयों को छुएगी या नई ऊंचाइयों पर जाएगी। तो देखिए हमने आज के टॉपिक में पूरा पहले प्रश्न एक बार और देखते हैं। तो झारखंड की वर्तमान औद्योगिक नीति की विवेचना तो ये हमने कर लिया। उसके बाद पूछा जा रहा था क्या औद्योगिक नीति को बढ़ावा देने वाली सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की समीक्षा। तो सबसे पहले तो कदम हम बताएँगे कि सरकार ने कौन कौन से कदम उठाए और इसी कदम में हमने बताया इतनी सारी जो चीज़ें हमने बताई क्या क्या बताया हमने। तो ये देखिए झारखंड निवेशक बोर्ड के बारे में बताया कि झारखंड निवेशक बोर्ड, निवेश प्रोत्साहन बोर्ड का गठन किया गया है। इसके बाद हमने बताया एकल खिड़की व्यवस्था शुरू की गई है, झारखंड निवेश केंद्र की स्थापना की गई है, औद्योगिक क्षेत्र में चार गलिया गलियारे बनाए गए हैं, जिसका काम क्या है, भूमि अधिग्रहण, आधारभूत संरचना का विकास। औद्योगिक पार्क के विषय में बताया कि सार्वजनिक क्षेत्र को परियोजना का 25-50 प्रतिशत और अधिकतम 10 करोड़ छूट का प्रावधान है। ये सभी चीज़ें उसके बाद हमने परिवहन क्षेत्र में बताया किस प्रकार से परिवहन का विकास भी औद्योगिक नीति का हिस्सा है। ऊर्जा के बारे में बताया हमने कि एनटीपीसी से समझौता किया गया है। ये सभी चीज़ें औद्योगिक गलियारे भी विकसित किए जा रहे हैं, दूरसंचार व्यवस्था और कृषि खाद्य प्रसंस्करण संबंधित उद्योग के विषय में बताया। अब हम इसका समीक्षा करने में बता सकते हैं कि अभी ज़्यादा समय इसे लागू हुए नहीं हुआ है, लेकिन हमें कुछ पॉजिटिव बातें तो बतानी होगी। लेकिन जिस तरह से नई घोषणा होने के बाद जो है देशी और विदेशी निवेशक की प्रतिक्रिया आई है, वह काफ़ी उत्साहजनक है और इस संबंध में सरकार द्वारा आयोजित ये भी बता सकते हैं मोमेंटम ऑफ़ झारखंड का आयोजन, सफल आयोजन होना मील का पत्थर साबित हुआ है और जिस तरह से निवेशक प्रभावित हुए हैं, वह औद्योगिक नीति की सफलता को ही बताती है, जिससे यह स्पष्ट होता है कि वर्तमान औद्योगिक नीति से झारखंड जो है नई ऊंचाइयों को छुएगी। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही और पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे मैं अपलोड कर दूँगी, अगर आपको चाहिए तो आप वहाँ से ले लीजिएगा। और साथ ही दोस्तों, अगर वीडियो इसे बनाने में मैंने काफ़ी मेहनत की है, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू.